नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। मित्रों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को subscribe जरूर करिएगा। दोस्तों, यदि आपकी भी नींद रात को इस खास समय पर खुलती है तो हो जाइए सावधान। मित्रों, नींद हमारे जीवनकाल का अविभाज्य अंग है। नींद सिर्फ शारीरिक तौर से ही नहीं बल्कि मानसिक तौर पर भी सेहतमंद बनाती है। अच्छा जागरण हमारी चेतना के विकास और जीवन काल में सफलता के लिए जरूरी है। बताया जाता रात्रि के पहले प्रहर में सो जाना चाहिए और ब्रह्मा मुहूर्त में जागना चाहिए, लेकिन आधुनिक जीवनकाल शैली के चलते ये संभव नहीं होता। पहले तो कोई जल्दी सोना भी चाहे तो ये सोशल मीडिया जैसी चीजें उसे सोने नहीं देती। जैसे तैसे इंसान देर रात सोने की कोशिश करता है, फिर अगर अचानक से नींद खुल जाए तो परेशान हो जाता है, क्योंकि नींद टूटने के बाद फिर दोबारा सोना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। विज्ञान कहता है कि रात के तीसरे प्रहर में नींद एक चरण से दूसरे चरण में प्रवेश करती है, हल्की हो जाती है। इसी वजह से कई लोग अचानक से जाग जाते हैं। नींद पूरी ना होने से कई तरह की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी हो सकती है। वैसे तो बाकी किसी भी समय पर नींद खुल जाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर नींद हर दिन एक विशेष समय पर खुले तो इसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। ये कोई आम बात नहीं है। इस दुनिया में व्यक्ति के जीवन काल में कोई भी चीज बेवजह नहीं होती। यहाँ तक कि व्यक्ति नींद में सपना भी देखता है तो उस सपने का कोई ना कोई मतलब जरूर होता है। नींद खुलना आपके जीवन काल में हो रहे बदलाव की तरफ संकेत करता है। इसको हल्के में लेना आपको भारी पड़ सकता है। मित्रों, आपके साथ भी अगर ऐसा हो रहा है तो बस समझिए ये वीडियो आपके लिए ही है। इसे आखिर तक देखिए और जान जाइए इसके पीछे की वजह क्या है। मित्रों, अगर आप जल्दी सोना चाहते हैं और आपको रात में 9 से 11 बजे के बीच में नींद नहीं लगती है तो हो सकता है आपको कोई चिंता सता रही है। आप मानसिक तनाव में सुकून भरी नींद और तनाव की गहरी दुश्मनी है। आपका दिमाग तनाव मुक्त रहता है तब आपको अच्छी नींद आती है। इसके लिए आपको ध्यान करना होगा, चित्त को एकाग्र करना होगा। आप ठंडे पानी से चेहरे को धोकर सकारात्मक मंत्रों का जाप करें। आप अपने जीवन काल के खुशी के पलों को।
याद करें। इस तरह से दिल को बहलाकर आप तनाव को कम कर सकते हैं। इससे न केवल आपको तनाव से छुटकारा मिलेगा बल्कि आपको एक अच्छी नींद भी मिल सकेगी ही। आप रात्रि 11 से 1 बजे के बीच में अचानक सोते हुए उठ जाते हैं तो भी आप किसी बात को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित हैं। आप खुद को भरोसा दिलाएं, जो होने वाला होगा वो तो हो के ही रहेगा। चिंता की चिंता में जलने से कुछ नहीं होगा। उल्टा सेहत भरी नींद लेकर प्राप्य ताजगी भरे मन से आप समस्याओं का निपटारा करने में अधिक सक्षम होंगे। और अगर ऐसी चिंता की कोई बात नहीं है तो कहते हैं कि रात 12 बजे के आसपास के समय में अगर आपकी नींद खुलती है तो इसका मतलब हो है कि कोई अनजान शक्ति आपके आसपास रहकर आपसे संपर्क करने की कोशिश कर रही है, जो आपको जीवनकाल के उद्देश्यों के प्रति जागरूक कर रही है। इससे आपकी जान को खतरा भी हो सकता है। मित्रों, रात में एक से तीन बजे के बीच का जो समय होता है वो सबसे ज्यादा गहरी नींद का समय होता है। अगर इस वक्त आप अचानक जाग जाते हैं तो ये दर्शाता है कि शायद आपका यकृत यानी कि लिवर ठीक से काम नहीं कर रहा है, कोई स्वास्थ्य संबंधी परेशानी जरूर है। ये आपके चिड़चिड़े को भी दर्शाता है। अगर बहुत कुछ आपने अपने मन में, अपने दिल में छुपा कर रखा है, आप व्यक्त नहीं हो पा रहे हैं और गुस्सा, नाराजगी आपके मन में है, तो अक्सर ऐसा होता है। ऐसे में ठंडा पानी पिए, थोड़ा ध्यान करें, ईश्वर का नाम स्मरण करें, भरोसा रखें, आपके जीवन काल में फिर से सुकून लौट आएगा। कहते हैं यदि रात में 12 से 1 बजे के बीच आप कोई सपना देखते हैं तो वो सपना आने वाले तीन साल में सच हो सकता है। और एक से के बीच देखे गए सपने कहते हैं साल भर में सच साबित होते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, मित्रों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाइएगा। मित्रों, यदि आपकी नींद अक्सर तीन बजे के करीब अचानक रोज खुलती है तो इसका मतलब हो सकता है कि सृष्टि की दिव्य शक्तियां चाहती है कि आप उठे, प्रभु की आराधना करें, ईश्वर का जाप करें, क्योंकि बहुत शक्तियां आपसे मिलने के लिए, आपके अंदर समाने के लिए बेताब है। और मित्रों, अगर आपकी नींद रात तीन से पाँच बजे के बीच खुलती है तो थोड़ा सावधान हो जाए। हो सकता है आपको।
फेफड़ों संबंधित कोई परेशानी है या फिर हो सकता है ऐसा किसी शक्ति के प्रभाव के कारण हो रहा हो। प्रातः तीन से पाँच के बीच का समय अमृतवेला कहलाता है। इस दौरान कई अलौकिक शक्तियों का प्रभाव भी रहता है, तो संभावना है कोई अदृश्य शक्ति आपसे संपर्क करने की कोशिश कर रही है जो आपके जीवनकाल के प्रति जागरूक हैं। ये अनजान आपको हमेशा सजग रखने का प्रयत्न करती रहती है। आपके जीवनकाल में आने वाले बहुत बड़े बदलाव की ओर ये इशारा करती है। वो हमें सतर्क रहने के लिए कह रही होती है ताकि जिंदगी में आने वाले बदलावों को झेलने के लिए हम तैयार रहें। और मित्रों, तीन से पाँच बजे के बीच आंख खोलने का मतलब है कि आपके घर में धन धान्य में वृद्धि होने वाली है, आपके घर में खुशियां आने वाली है। प्रातः जल्दी उठना केवल मन के लिए ही नहीं बल्कि स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा होता है और प्रातः उठने के कुछ धार्मिक लाभ भी होते हैं। तो इस समय खुलने पर लंबी सांस लें, जितना हो मन में सकारात्मक विचार लाएं, बजरंगबली को एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं। मित्रों, कुछ लोगों को प्रातः जल्दी उठने की आदत होती है, लेकिन अगर आप गहरी नींद सो रहे हैं और अचानक घबराकर पाँच से सात बजे के बीच आपकी आंख खुल जाती है तो ये दर्शाता है कि आप दिल से बहुत ज्यादा दुखी हैं। दर्शाता है आप भावनात्मक दृष्टिकोण से बहुत कमजोर हैं। कोई चीज आपको भाव प्रवणता से रोक रही है। आपकी रोज प्रातः पाँच से सात बजे के बीच खुलती है तो ये आदत दर्शाती है कि आप बहुत क्रियाशील है। असल में इस समय आपकी ऊर्जा का प्रवाह बहुत अधिक होता है। इस समय आप सबसे ज्यादा ऊर्जावान हो सकते हैं। प्रातः जल्दी उठ जाना, पाँच से सात बजे के बीच उठ जाना भी एक अच्छी आदत है। शास्त्रों के मुताबिक व्यक्ति को प्रातः में सूर्य के उदय होने से पहले ही उठ जाना चाहिए, क्योंकि हिंदू शास्त्रों में ये मान्यता है कि जिस भी व्यक्ति को सूर्य भगवान स्वयं आकर जगाते हैं उस व्यक्ति के जीवन काल में कभी कुछ अच्छा नहीं होता। इसलिए व्यक्ति प्रयास करना चाहिए कि वो सूर्योदय से पहले ही उठकर स्नान इत्यादि करके ईश्वर की पूजा जब तब ध्यान नित्य कर्म पूरे कर लें। इसके अलावा मित्रों, प्रातः उठकर अपने घर की सभी खिड़कियां और दरवाजों को खोल दें ताकि सूर्य की किरणें आपके घर में प्रवेश कर सकें। घर के आंगन की सफाई अच्छे से कर।
लें ताकि माता लक्ष्मी का आपके घर में आगमन हो। मित्रों, प्रातः उठकर सबसे पहले ईश्वर का नाम स्मरण करें। ईश्वर को धन्यवाद दें कि हे पर आपकी वजह से ही मुझे ये जीवनकाल प्राप्त हुआ है, आपकी वजह से ही मुझे ये खूबसूरत समय देखने का अवसर प्राप्त हो रहा है और आप ही के कारण मुझे अपने जीवन काल में सही राह देखने का अवसर प्राप्त हो रहा है। हे प्रभु, अपनी कृपा मुझ पर बनाए रखे। यदि मेरी ओर से कोई भूल हो जाए तो कृपया मुझे क्षमा करें। फिर धरती पर पैर रखने से पहले धरती माता से प्रार्थना करें, हे धरती माँ, मैं अपने कदम आपके ऊपर रखने जा रहा हूँ, आपके आशीष से सही मार्ग मिल जाए। उसके बाद अपनी दोनों हथेलियों को रगड़कर अपनी हथेलियों के दर्शन करें। हथेली के अग्रभाग में माता लक्ष्मी निवास करती हैं, मध्य में माँ सरस्वती का निवास है और पूरे हाथ में श्री कृष्ण गोविंद का निवास होता है। अगर आप अपनी हथेली को प्रातः उठकर देखते हैं तो आपको माता लक्ष्मी, देवी सरस्वती और भगवान श्री कृष्ण के साक्षात दर्शन हो जाते हैं। और जो भी व्यक्ति दिन की शुरुआत इन तीनों के दर्शन से करता है उसे जीवनकाल सफलता जरूर प्राप्त होती है। घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। आज के लिए बस इतना ही मित्रों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही मित्रों को शेयर जरूर करिए। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाइएगा। धन्यवाद वीडियो के आखिर तक बने रहने के लिए।